नमस्का दोस्तो आज कॉंग्रेस कारसमीति की एक महत्पूर्ण बैठक कॉंग्रेस अधक्षा माननिय श्रेमति सोनिया गांधी जी और डॉक्टर मनमोहन सिंग जी की अगुवानी में हुई कॉंग्रेस कारसमीती ने दिल्ली की विकट स्थिती पर एक महत्पूर्ण प्रस्ताव पारित किया है और सदस्यों ने अपने अपने विचार व्यक्त किये मैं अनुरोद करूँगा बगेर किसी विलंभ के आदर्निय श्रिमती सोनिया गांधी जी से के वो कॉंग्रेस कारसमीती के इस प्रस्ताव और मौदूदा हालात की जानकारी आपको स्विम देंगी आदर्निय सोनिया जी दिल्ली में हूर ही घूर हिंसा जानमाल के नुकसान और हर रोज बिगर्ती स्थिती पर गंभीर चिंता व्यक्त करते हुए आज कांग्रेस कारसमीती की एक आपात का अलीन बैटक हुए पीछले इत्वार से हो रहे हैं लगतार दर्दनाक हाथ सुके पीछे एक सोचा समझा शर्यम्त्र है इस साजिश को देश ने दिल्ली के चुनाव के दोरान भी देखा भरतिय जन्ता पार्टी के अनेक निताओं ने भरकाव भाशन देकर दर और नफरत का महौल स्वेलाया एक ऐसा बयान एक भाश्पानेता के द्वारा पीछले इत्वार को भी दिया गिया जब उसने दिल्ली पुलीस को तीन दीन का अल्थिमेतम देते हुए कहा की तीन दीन बीटने के बाद हमें कुछ नहीं कहना पीछले 72 गंते में केंद्र और दिल्ली सरकार द्वारा जान बूच कर कुछ कर्यवाही ना करने के कारण 20 से अधिक जिंदगियां जा चुकी है दिल्ली पुलीस के एक हैट कॉंस्टबल की जान गई है और एक पत्रकार सहीट सैक्रो अस्पताल में गंभीर इंजरिस के साथ बढ़ती है उतरपूर्वी डिल्ली में चारो और हिंसा फैली है कांगरिस कर्यसमीटी सब परिवारों के साथ अपनी गहरी समवेदना द्याक्ट करती है जिन्होंने अपने परिवार के प्रियजनों सदस्यों को खोया है और कामना करती है कि सब घायल जल्दी से जल्दी ठीक हो पूरी स्टिती को देखते हुए कांगरिस कर्यसमीटी का मानना है कि दिल्ली में मुझूद सिती के लिए केंद्र सरकार खास तौर से घ्रहमंत्री जिम्मेदार है फोरें तौर से जिम्मेदारी लेते हुए घ्रहमंत्री को अपना इस्तीफा देना चाहिए दिल्ली के मुख्यमंत्री और दिल्ली सरकार भी शांती और सद्भाव बनाए रखने में पूरी तरे से विफल हैं तथा जिम्मेदार है दोनों सरकारों की जिम्मेदारी निभाने में विफलता से के कारण देश की राज़दानी इस त्रसदी का शिकार बनी है कांग्रेस कारे समीटी देश की और से सवाल पूछती है नमबर एक पीछले इत्वार से देश के ग्रहम मंत्री कहा थे और वो क्या कर रहे थे नमबर दो पीछले इत्वार से दिल्ली के मुख्य मंत्री कहा थे और क्या कर रहे थे नमबर तीन दिल्ली चुनाव के बाद इंटेलिजिंस एजिंसी के द्वारा क्या जंग्कारी दी गही और उन पर क्या करवाई हुई नमबर चार इत्वार की राद से कितनी पुलीस फॉर्स दंगो वाले इलाके में लगाए गई जब ये साफ था बिल्कुल साफ था कि दंगे और ज्यादा फैलने वाले हैं नमबर पाँच जब दिल्ली में हालात बेकाबू हो गएं थे तो ये पोलीस का और पोलीस का कॉंट्रोल नहीं बचाता तो ऐसे में और सेंट्रोल परामिलितरी फॉर्सेश क्यों नहीं बुलाया गया the Congress Working Committee believes that the situation is grave and it requires urgent action adequate security forces must be deployed immediately to bring the situation under control peace committees must be formed in every mohalla consisting of members of all communities to ensure that there are no untoward incidents senior civil servants must be deployed in each district to take charge of the administration to ensure that the administrative machinery responds to the evolving situation the chief minister of Delhi must be visible in the affected areas and in constant communication with the people the Congress Working Committee appeals to the people of Delhi to reject the politics of hate and do their best in healing the rifts caused by these shameful events to help rebuild all that has been lost and to ensure that such events do not take place ever again the Congress Working Committee calls upon all Congress workers and leaders to visit the affected areas to extend all possible support to the families of those who have suffered as a consequence of the violence and to help build bridges between communities this would be the most fitting tribute to Mother India the Congress Party was to hold a march and give a memorandum to President of India today the Honourable President of India communicated to leader of opposition Shri Ghulam Nabi Azar that he is unavailable today and has given us a time for tomorrow upholding the respect for his high office we have deferred the march and and we shall be now giving a memorandum on the grim situation in Delhi and loss of lives tomorrow I will go to Sunil now Madam there is a definite silence from the President of India the Vice President the Prime Minister the Chief Minister appealing for Carmen the Chief Minister of course has yesterday appealed would you like to comment on that and the CWC is keeping quiet about why wasn't the army deployed because when people have lost base in the Delhi police the temples of learning have been attacked there is a lack of confidence in Delhi police why hasn't the CWC said that well we have in our resolution mentioned precisely that the need of paramilitary forces there is a problem between the difference between paramilitary and armed military this is the first step the first step is paramilitary and then and the definite silence from the top leadership well I feel that is rather shocking yes it was expected of the top leadership of both the central government and the Delhi government to speak up and to I have seen though I have seen in social media some comments but formally nobody has really come out with a positive message thank you can I ask Siddharth to ask your question now yes you see in the past even during the Vajpayee government in those days I used to be the LOP Vajpayee G whenever there was prices of any kind whether in Kashmir or in any other part of the country the first thing he used to do he used to himself call all leaders all party leaders and he himself on many occasions actually took those meetings but sadly unfortunately and sadly we have to say that ever since the Modi government has come in since 2014 as far as I know no such meeting has ever been called the only one was recently when the home minister just now called the meeting and that was only they only called I think the Delhi representative not an all party meeting it is a sad fact but it is the truth yes yes Pallavi from CNN Pallavi Ji Pallavi Ji we can't really believe what the BJP says Pallavi Ji I think BJP needs to first settle the dichotomy between the statements of the minister for home affairs as also the minister of state for home MOS home says it's a concerted conspiracy and MH minister for home affairs says that no it is a spontaneous riot so let them first settle and come out with a clear stance I'll come to that I've taken your question let me let me take from another colleague that is that is why in our resolution we have spelt out what we think needs to be done in order to quell the problem here because yes it is true that we fear that it may spread to other parts we have clearly in our resolution which I'm sure you will be given we have clearly spelt out what we feel needs to be done so Ashok Singal from today Ashok Singal from today can we wind up man thank you very much thank you so much so grateful thank you thank you thank you जुचसे एफिक जुचसे जुचसे लाइब कर दोचा जूचसे लाइब सुचसे लाइब स्थेशानी यजियो भी जुचसे लाइब झाल